कानून की क्लिष्चता उसकी भाषा ऐसी होती है और उसकी वज़े से कॉंप्लेक्सिटी की वज़े से सामान्य नागरिकों को बहुत सारा धन खर्च करके न्याय प्राप्त करने के लिए इधर उधर दोड़ा पड़ता है इसलिए कानून जब सामान्य मान्य की समझ में आता है उसका प्रभावी कुछ और होता है इसलिए कुछ देशों में जब संसद या विधान सभाय में कानून का निर्मान होता है तो दो तरह से उसकी तैयरी की जाती है एक है काणून की परिभाशा में टेक्निकल सब्दों का उप्योग करते हुए उसकी बिस्तरथ व्याथचा करना और दूसरा उस भाशा में काणून को लिखना और जो लोग भाशा में लिखना उस देश के सामानने मानभी को समझ आए उस रुप में लिखना मुल्ख कानून के स्पिरिट को ध्यान में रखते हुई लिख जा इसलिए कानून बनाते समय हमारा फोकस होना चाहिए कि गरीब से गरीब भी नए बनने वाले कानून को अच्छी तरह समझ पाए कुछ देशों में ऐसा भी प्रावधान होता है कि कानून के निर्मान के समय ही ये ताय कर दिया जाता है कि वो कानून कब तक प्रभावी रहेगा यानि एक तरह से कानून के निर्मान के समय ही उसकी उमर उसके एक्सपैरिडिक ताय कर दी जाती है ये कानून पांच साल के लिए हैं, ये कानून दस साल के लिए है, तैकर लिया जाता है। जब वो तारीख आती हैं, तो उस कानून की नई परिस्तितियों में फिर से समिक्षा होती है। भारत में भी हमें इसी भावना को लेकर आगे बढ़ना है। इस दिशा में देश कई बड़े प्रयाद भी कर रहा है। किसी भी नागरी के लिए कानून की भाषा बाधान न बने। हर राज्य इसके लिए भी काम करे। इसके लिए हमें लोजिस्टिक्स और इंफ्रास्ट्रक्टर का सपोर्ड भी चाहिए होगा। और युवाओं के लिए मात्रू भाषा में अकडेमिक एको सिस्टिम भी बनाना होगा। लौ से जुड़े कोर्सिस मात्रू भाषा में हो। हमारे कानून सहच सरल भाषा में लिखे जाए। हाई कॉर्ड और सुप्रिम कॉर्ड के महत्वण के सेस्की डिजिटल ड्राइबरेरी स्थानिय भाषा में हो। इसके लिए हमें काम करना होगा। इससे सामान ये मानवी में कानून को लेकर जानकारी भी बढ़ेगी और भारी भरकम कानूनी शब्दों का डर भी कब होगा।